शहर की जनता के मसलों को हल करने और पुलिस और जनता के बीच अच्छे रिश्ते स्थापित हो, इस उद्देश्य से शुक्रवार को पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार की ओर से जनता से फेसबुक लाइव के जरिए संवाद साधा गया। इस दौरान उन्होंने जनता के प्रश्नों का निवारण किया, वहीं कई मुद्दों पर जल्द से जल्द कार्रवाई किए जाने की भी जानकारी दी। शहर की जनता की सुरक्षा करना पुलिस की जिम्मेदारी होती है, जिसके चलते पुलिस और जनता के बीच अच्छा संवाद होना बेहद जरूरी होता है। इसी के चलते शुक्रवार को पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार की ओर से जनता से लाइव संवाद के उद्देश्य से फेसबुक लाइव के जरिए संवाद साधा गया। इस दौरान उन्होंने कई मुद्दों पर अपनी राय साझा की, वहीं जनता द्वारा पूछे गए सवालों का भी उन्होंने जवाब दिया। इस दौरान उन्होंने पुलिस भर्ती, पुलिस ट्रांसफर, गंगा जमुना में चल रहे व्यापार, सीनियर सिटीजन की सेफ्टी, ताजबाग में नशीले पदार्थ की बिक्री, हुक्का पार्लर पर कार्यवाही समेत कई मुद्दों पर जनता से बात की और उनके द्वारा पूछे जा रहे सवालों का जवाब दिया। उन्होंने कहा, शहर पुलिस सीनियर सिटीजन की सुरक्षा को लेकर हमेशा ही कार्यरत रही है। वहीं आगे उन्होंने कहा कि युवा वर्ग के पुलिस के साथ अच्छे संबंध हो, इस दिशा में हम हमेशा कार्यरत हैं। बता दें कि पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के नेतृत्व में कई बार मोहल्ला मीटिंग का आयोजन किया गया है। इसी तर्ज पर एक ही समय पर ज्यादा से ज्यादा लोगों से संवाद हो सके, इस उद्देश्य से लाइव का आयोजन किया गया। बीसीएन न्यूज के लिए दिशा हटवार की रिपोर्ट।